घटाना या व्यवकलन। एक घटाव की संक्रिया में बड़ी संख्या व्यवकल्य कहलाती है, छोटी संख्या व्यवकल्प कहलाती है और घटाव को अंतर कहा जाता है। आगे बढ़ने से पहले आइए घटाव के नियमों को देखें। किसी संख्या में से शून्य को घटाने पर घटाव के रूप में वही संख्या प्राप्त होती है, जैसे कि तीन शून्य छह सात दो तीन एक चार नौ में से शून्य घटाने पर तीन शून्य छह सात दो तीन एक चार नौ ही प्राप्त होता है। किसी संख्या में से एक को घटाने पर उस संख्या का पूर्ववर्ती प्राप्त होता है, जैसे कि सात चार छह दो तीन एक नौ पाँच चार में से एक घटाने पर सात चार छह दो तीन एक नौ पाँच तीन प्राप्त होता है, जो कि मूल संख्या से छोटा है। घटाव की संक्रिया में संख्याओं का क्रम घटाव को प्रभावित करता है। आइए अब हम बड़ी संख्याओं पर घटाव का प्रदर्शन करते हैं। चार तीन दो नौ आठ सात एक दो तीन से नौ आठ सात छह तीन दो पाँच चार को घटाएँ। पहले भारतीय स्थानीय मान चार्ट बनाते हैं। चार तीन दो नौ आठ सात एक दो तीन व्यवकल्य है, क्योंकि ये सबसे बड़ी संख्या है। नौ आठ सात छह तीन दो पाँच चार व्यवकल्प है, क्योंकि ये सबसे छोटी संख्या है। व्यवकल्य को लिखें, इसके नीचे व्यवकल्प को लिखें। संख्याओं को घटाएँ। अब इकाई के स्थान के अंक से शुरू करते हैं, फिर आगे दहाई के स्थान, सैकड़े के स्थान और इसके आगे बढ़ते हैं। अंतर तैंतीस करोड़ बयालीस लाख तेईस हजार आठ सौ उनहत्तर प्राप्त होता है। आइए अब हम घटाव से जुड़ी शब्द की समस्या को हल करने का प्रयास करते हैं। विजय द्वारा बैंक को एक नौ आठ दो सात तीन चार पाँच छह रुपए का ऋण वापस किया जाना है। अब तक उसके द्वारा चार पाँच तीन दो एक आठ सात नौ रुपए का ऋण चुकाया गया है। उसे शेष कितना ऋण चुकाना है? बैंक को वापस की जाने वाली कुल राशि एक नौ आठ दो सात तीन चार पाँच छह रुपए है। चुकाई गई राशि चार पाँच तीन दो एक आठ सात नौ रुपए है।
चुकाई जाने वाली राशि एक पाँच दो नौ पाँच एक पाँच सात सात। विजय को पंद्रह करोड़ उनतीस लाख इक्यावन हजार पाँच सौ सतहत्तर रुपए की शेष ऋण राशि वापस करनी है। आइए अब हम दिए गए हल के लिए एक शब्द समस्या की रचना करते हैं। इस हल को देखें। एक चुनाव में एक उम्मीदवार के द्वारा प्राप्त किए गए वोट हैं चार तीन नौ शून्य आठ शून्य सात दो। एक दूसरे उम्मीदवार के द्वारा प्राप्त किए गए वोट हैं एक दो आठ नौ सात छह पाँच चार। वोटों के बीच का अंतर है तीन एक शून्य एक शून्य चार एक आठ। हल से ये स्पष्ट हो जाता है कि चुनाव में दो उम्मीदवार हैं। उनमें से एक चार करोड़ उनतालीस लाख आठ हजार बहत्तर वोट प्राप्त करता है। दूसरा एक करोड़ अट्ठाईस लाख सत्तानवे हजार छह सौ चौवन वोट प्राप्त करता है। दो उम्मीदवारों के वोटों के अंतर की गणना की जा चुकी है। ये प्रश्न की आवश्यकता होनी चाहिए। इस तरह शब्द समस्या है, चुनाव में दो उम्मीदवार हैं, उनमें से एक चार करोड़ उनतालीस लाख आठ हजार बहत्तर वोट प्राप्त करता है, जबकि दूसरे को एक करोड़ अट्ठाईस लाख सत्तानवे हजार छह सौ चौवन वोट प्राप्त होते हैं। उनके वोटों का अंतर ज्ञात कीजिए।